Hello friend, Foundations of R software के कोर्स में आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम इस लेक्चर में आर के द्वारा जो बिल्ट इन Functions होते हैं, कुछ ऐसे फंक्शन जो आर सॉफ्टवेयर के अंदर निहित होते हैं, वह कैसे कार्य करते हैं और उनके क्या-क्या उपयोग होते हैं, इनके बारे में बात करने वाले हैं। आपको याद होगा कि जब हमने आर सॉफ्टवेयर के बारे में आरंभ में चर्चा करी थी तो मैंने आपको बताया था कि आर सॉफ्टवेयर में कार्य करने के हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन ये है कि हम हर कार्य को करने के लिए अपना एक प्रोग्राम लिख सकते हैं, और दूसरा ऑप्शन ये है कि कुछ लोगों ने हमारी सहायता करने के लिए उन प्रोग्राम्स को पहले से लिख दिया है, हम उन प्रोग्राम को डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए हम अगर आपसे कहते हैं कि हमको कुछ संख्याओं का योग करना है, सम निकालना है, तो आप लोगों ने बचपन में जो छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा कि उसके लिए हमारे पास कॉन्सेप्ट होता है, जैसे sum equal to zero, num equal to zero, sum equal to sum plus num इत्यादि। या तो आप उस तरीके का प्रोग्राम पूरा पूरा लिखिए, और या दूसरा ऑप्शन ये है कि किसी और ने एक आ, उसका उन संख्याओं का योग निकालने के लिए एक प्रोग्राम लिख दिया है और उस प्रोग्राम का एक नाम दे दिया है सम। आप उस फंक्शन को कॉल करिए और उसके अंदर अपनी जो इनपुट डेटा है आप उसको दीजिए, और उसके बाद में आपको वो आपको वैल्यू दे देगा। तो इस तरह के हमारे पास बहुत सारे फंक्शंस हैं जो आर सॉफ्टवेयर के अंदर बना दिए गए हैं। इसका मतलब क्या है कि जैसा आपने देखा था कि आर सॉफ्टवेयर का जो डेवलपमेंट है उसमें विश्व में अलग-अलग जगह से लोगों ने कंट्रीब्यूट किया है, तो ये कार्य लोगों को डिवाइड कर दिया गया है कि आप सम का फंक्शन बना दीजिए, आप मीन का फंक्शन बना दीजिए, आप मैक्सिमम निकालने का फंक्शन बना दीजिए इत्यादि। अब वह इस आर सॉफ्टवेयर के पार्ट है, आप उनको डायरेक्टली उनके नाम से कॉल करिए और उसके अंदर डेटा इनपुट दीजिए और वो आपको फंक्शन को एग्जीक्यूट करके उसकी वैल्यू पकड़ा देंगे। तो चलिए हम इन बिल्ट इन Functions के बारे में बात करते हैं और साथ ही हम आपको ये भी दिखाएंगे कि अगर हम बिल्ट इन फंक्शन के साथ में अपने पहले जो हमने कैलकुलेशन सीखे हैं स्केलर्स और डेटा वेक्टर्स के, उनको भी हम इन फंक्शन के साथ में कैसे उपयोग कर सकते हैं। तो चलिए हम इस लेक्चर को आरंभ करते हैं और इन चीज़ों को सीखते हैं।
अब आपको ये मालूम चल गया है कि हम लोगों ने कई लेक्चर्स में देखा है कि आर जो हमारा है, जो हमारे स्टैंडर्ड कैलकुलेशंस हैं, addition, subtraction, multiplication, division, modular division, integer division इत्यादि, वो सब इसमें हो सकते हैं। साथ ही आर के अंदर कुछ हमारे बिल्ट इन फंक्शन भी हैं। बिल्ट इन का मतलब अंदर निहित हैं, उसको इसके लिए आपको बाहर से प्रोग्राम नहीं लिखना है। तो हमारे पास आर के अंदर ऐसी भी सुविधा है कि उन कार्यों को करने के लिए फंक्शंस पहले से बना दिए गए हैं और हम उनको उनका नाम लेकर के कॉल कर सकते हैं और उनका हम उपयोग कर सकते हैं। अब हम एक काम करते हैं, चलिए कुछ उदाहरण लेते हैं और उन उदाहरण के द्वारा हम आपको इन चीज़ों को समझाने की कोशिश करते हैं कि ये बिल्ट इन फंक्शन क्या होते हैं और ये किस प्रकार से काम करते हैं। और ये हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ये समझने की, की कोशिश करिएगा कि इन बिल्ट इन फंक्शन को किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है और किस तरीके से ख़ास तौर पर डेटा इनपुट किया जाता है। इसके बारे में हम आपको अभी लेक्चर के बीच में बताएंगे भी, लेकिन उसके पहले ज़रा सा हम कुछ उदाहरण लेकर के समझने की कोशिश करते हैं कि ये बिल्ट इन फंक्शन कैसे कार्य करते हैं। अब जैसे उदाहरण के लिए अगर हम कहें कि मुझे कुछ संख्याओं की मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, तो जैसे हमने कहा कि हमारे पास तीन संख्याएं हैं, 1.2, 3.4, माइनस सेवन पॉइंट एट, और इन तीनों संख्याओं में से कौन सी मैक्सिमम है ये मुझे निकालना है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे 3.4 देखिए मैक्सिमम है, तो आप जैसे ही लिखोगे एम ए एक्स मैक्स, ये हमारा मैक्सिमम निकालने का ऑपरेटर है, और पैरेंथेसिस में आप इन तीन वैल्यू को आपने लिख दिए और आपने एंटर कर दिया। तो जैसे ही एंटर किया ये वैल्यू आपको मिल जाएगी 3.4। अब हम इसी कार्य को जरा एक बार फिर से करते हैं और अब की आपको ध्यान देना है कि हम क्या कर रहे हैं। आपने ये सीखा था कि जब भी हम डेटा को इनपुट करते हैं तो हमारे पास या तो वैल्यूज़ होती हैं या हम उन वैल्यूज़ को डेटा वेक्टर के फॉर्मेट में दे सकते हैं, और उसके लिए हमको जो सी कमांड होता है उसको इस्तेमाल करना होता है। लोअर केस में आप, अ, सी लिखिए और ब्रैकेट के अंदर आप उन वैल्यूज़ को कॉमा के साथ में लिख दीजिए। अब हम इन्हीं तीन वैल्यू को जो हमने यहाँ पर ली हैं उनको हम डेटा वेक्टर के साथ में लिखते हैं। आपने ध्यान दिया, यहाँ वाले इस वाले केस में, प्रथम केस में हमने डेटा वेक्टर को इस्तेमाल नहीं किया है। अब देखिए हम इसी वैल्यू को यहाँ पे लिखते हैं, हम C one point two, three point four और माइनस सेवन पॉइंट एट। अब यहाँ पे जब आप इंटर करोगे तो इसका भी उत्तर देखिए 3.4 आ गया और जो सही आंसर है ये उत्तर सही है।
अब आपको एक बात का ध्यान देना है कि हम पहले वाले उदाहरण में हम सी का उपयोग नहीं कर रहे हैं, अर्थात हम डेटा को डेटा वेक्टर के फॉर्मेट में इनपुट नहीं कर रहे हैं, और दूसरे वाले उदाहरण में हम उन्हीं वैल्यूज़ को डेटा वेक्टर के कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करते हुए वैल्यूज़ को इनपुट कर रहे हैं, लेकिन दोनों का उत्तर सेम आ रहा है। इसके पीछे कुछ एक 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 ऐसा कारण है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, लेकिन उसके पहले हम आपको कुछ और उदाहरण दिखाना चाहूँगा। अब जिस तरीके से हमने मैक्सिमम निकाला उसी तरीके से हम मिनिमम भी निकाल सकते हैं। अर्थात अगर आपको कई सारी वैल्यूज़ दी हुई हैं और उसमें से जो सबसे छोटी वैल्यू है अगर मुझको वो निकालना है तो हमारे पास कमांड होता है एम आई एन। ये सभी को हम लोअर केस अल्फ़ाबेट में लिखते हैं। और जैसे कि आप देखेंगे ये जो पहला हमारा उदाहरण है, यहाँ पर मैंने तीन संख्याएं ली हैं, 1.2, 3.4 और माइनस सेवन पॉइंट एट। और जब हम इसमें से यहाँ पे मिनिमम ऑपरेटर को लगाते हैं और एंटर करते हैं तो इसकी वैल्यू आ जाती है माइनस सेवन पॉइंट एट। और वो आपको मालूम है कि 1.2, 3.4 और माइनस सेवन पॉइंट एट में सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है, माइनस सेवन पॉइंट एट। लेकिन इस उदाहरण में आप अगर देखेंगे तो मैंने डेटा वेक्टर के कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल नहीं किया है। अब ज़रा हम यही कार्य फिर से करते हैं और हम यहाँ पे डेटा वेक्टर के कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए इन्हीं वैल्यूज़ को मैंने यहाँ पर फिर से डेटा वेक्टर के, के फॉर्मेट में लिख दिया और मैंने यहाँ पे सी कमांड का इस्तेमाल कर लिया और यहाँ पर जैसे ही एंटर किया तो हमारे पास देखिए उत्तर आ गया माइनस सेवन पॉइंट एट और ये भी देखिए सही है। यह उत्तर और यह उत्तर दोनों हमारे सही है। और दोनों में क्या अंतर है कि पहले वाले उदाहरण में यहाँ पर हम सी कमांड का यूज़ नहीं कर रहे हैं और दूसरे उदाहरण में हम सी कमांड का इस्तेमाल कर रहे हैं। और देखिए यही आप अगर आर कंसोल में देखेंगे तो आपको ऐसे ही दिखाई पड़ेगा। हम आपको करके भी दिखाएंगे। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। हम यहाँ पर अर्थमेटिक मीन की बात करते हैं। अर्थमेटिक मीन क्या होता है? जैसे कि अगर हमारे पास कुछ संख्याएं हैं x one, x two, x n, इनका अगर मुझे अर्थमेटिक मीन निकालना है, हम सभी का योग निकाल लेंगे और हमारे पास जितनी वैल्यूज़ हैं उनसे हम इसको भाग दे देंगे। जैसे उदाहरण के लिए अगर हम कहें कि हमारे पास अगर दो, चार, छः, तीन संख्याएं हैं, इसका अगर अर्थमेटिक मीन निकालना है तो क्या होगा, दो प्लस चार प्लस छः डिवाइडेड बाई तीन, तो कितना हो जाएगा, चार। तो यही अर्थमेटिक मीन निकालने के लिए हमारे पास एक बिल्ट इन फंक्शन है, उसका नाम है मीन, एम ई ए एन। अब हम यहाँ पे देखिए अपने डेटा का इनपुट दो तरीके से करते हैं। पहला तरीका हमारा होगा कि हम सी कमांड को यूज़ करेंगे और दूसरा तरीका हमारा होगा हम सी कमांड को यूज़ नहीं करेंगे। और दोनों में हम ज़रा सा अंतर देखने की कोशिश करते हैं क्या होता है। तो देखिए यहाँ पर हमने लिखा मीन और साथ में डेटा वैल्यू दे दी दो तीन चार।
अब दो तीन चार का हमारा मीन क्या होता है, two plus three plus four divided by three, जो हमारा आ जाएगा तीन। अब जब आप यहाँ पर आप इस जगह पर आप दो तीन और चार का अर्थमेटिक मीन निकाल रहे हैं तो ये आपको उत्तर दे रहा है दो, और जबकि आपने देखा कि इसका सही उत्तर आ रहा है तीन। तो ये यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ तो कुछ गलत हो गया। अब इसी कार्य को ज़रा हम डेटा वेक्टर के कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल करते हुए करते हैं कि हम अपने डेटा को डेटा वेक्टर के फॉर्मेट में सी कमांड का इस्तेमाल करते हुए देते हैं। तो इन्हीं दो तीन चार को मैंने सी कमांड के साथ में दे दिया और मैंने उसमें मीन ऑपरेटर लगा दिया। अब यहाँ पे देखेंगे इसकी वैल्यू क्या आ गई, थ्री। अब ये वैल्यू तो देखिए इससे मैच कर रही है और ये सही वैल्यू है। अब जरा सा यहाँ पर देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जब आपने अपने सी कमांड का इस्तेमाल नहीं किया है तो वो आपको एक वैल्यू दे रहा है जो ठीक नहीं है, और जब आपने सी कमांड का इस्तेमाल किया है तो आपको ये सही वैल्यू दे रहा है। लेकिन दोनों में एक चीज़ कॉमन है कि ये आपको एरर या वार्निंग टाइप की कुछ नहीं दे रहा है, ये आपको एक वैल्यू दे रहा है। तो अब एक ये सवाल होता है कि इन दो चीज़ों में हम ये कैसे जज करें कि हमारा कौन सा उत्तर सही होगा। और ऐसी सिचुएशन हमारी आ सकती है। आप ऐसे सोचिए कि आप पे किसी प्रोग्राम को आपने लिखा है और उस प्रोग्राम में कहीं से डेटा वैल्यूज़ आ रही हैं और उसमें आपको उसका अर्थमेटिक मीन भी निकालना है। अब वैल्यूज़ कुछ आई, आपने वहाँ पे डेटा वेक्टर के कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल नहीं किया और वैल्यूज़ आई और उसके ऊपर मीन का जो फंक्शन है ये हमारा ऑपरेट हुआ, उसकी कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू आ गई और वही वैल्यू हमारे आगे प्रोग्राम में इस्तेमाल होती चली गई। अब उस कॉम्प्लिकेटेड प्रोग्राम का क्या आउटकम आएगा ये तो आप हाथ से नहीं निकाल सकते हैं, लेकिन होगा क्या, वो वैल्यू सही नहीं होगी, जो आपका आउटकम होगा वो सही नहीं होगा। अब समस्या ये है कि आपने अभी देखा यहाँ पर कि जो मिनिमम था, मैक्सिमम था, वहाँ तो ये अगर आपने सी कमांड का यूज़ किया है कि नहीं किया है, आपने डेटा वेक्टर के कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल किया है कि नहीं किया है, दोनों में आंसर सही आ रहा था। लेकिन जब आपने मीन निकालने की कोशिश करी तो यहाँ तो अंतर हो गया।
तो अब सबसे बड़ा सवाल ये आता है कि ये क्यों हो रहा है और इसको किस प्रकार से हल किया जाए। देखिए, जहाँ तक मुझको समझ में आता है, अब सही कारण तो पता नहीं, लेकिन जहाँ तक मुझको समझ में आया, ऐसा हो सकता है कि जब आर का डेवलपमेंट शुरू हुआ था तो आर के डिफरेंट फंक्शंस को डेवलप करने के लिए हमारे इस विश्व में जगह जगह से लोगों ने कंट्रीब्यूट करना शुरू किया। किसी ने सम का फंक्शन लिखा, किसी ने मीन का लिखा, किसी ने मैक्सिमम का लिखा, किसी ने मिनिमम का लिखा। तो ऐसा संभव है कि कुछ लोगों ने डेटा को इनपुट करने के लिए जो इंस्ट्रक्शन दिए हैं वहाँ पे दिया कि डेटा का इनपुट डेटा वेक्टर के फॉर्मेट में होगा और कहीं पे उन्होंने दे दिया कि वो ऐसे ही फॉर्मेट में होगा। तो अब लेकिन उसमें चूंकि आर हमारा डेवलप हो रहा था तो इसलिए उस प्रोग्राम को एक्सेप्ट कर लिया गया और बाद में ऐसा देखा गया कि ऐसा हो रहा है। लेकिन ये जो भी कुछ कारण था इससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है। हमारा मूल उद्देश्य है कि समस्या का समाधान कैसे किया जाए। समस्याएं तो बहुत सारी होती हैं, लेकिन उनका समाधान ढूंढना ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ज़्यादा कठिन काम होता है। अब इसका समाधान तो बहुत ही आसान है। जब मुझको ये मालूम पड़ रहा है कि डेटा वेक्टर को देने और नहीं देने से कुछ हमारे उत्तर अलग आ सकते हैं कभी-कभी, लेकिन जब हम डेटा वेक्टर के फॉर्मेट में डेटा इनपुट कर रहे हैं तो हमारा उत्तर सही आ रहा है। तो क्यों ना हम अपने सारे डेटा इनपुट हैं वो हम डेटा वेक्टर के फॉर्मेट में करते हैं। हमको जब भी एक से ज़्यादा अगर वैल्यूज़ को डेटा इनपुट में देना है तो क्यों नहीं हम उसको सी कमांड का यूज़ करते हुए, सी कमांड का इस्तेमाल करते हुए हम उसको डेटा वेक्टर के फॉर्मेट में देते हैं। तो उससे कम से कम ये तो पक्का है कि कोई गलती नहीं होगी। तो आज से हम लोग अपने इस कोर्स में जब भी हम कभी डेटा को इनपुट करना चाहते हैं और हमारे पास एक से ज़्यादा वैल्यूज़ हैं जो यूजुअली होगा, हम हरदम डेटा वेक्टर के कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल करेंगे और अपने हम डेटा को सी कमांड का इस्तेमाल करते हुए ही हम इनपुट करेंगे। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि ये मेरा आप सबको सुझाव है। चलिए हम अपने कोर्स में आगे बढ़ते हैं और इन चीज़ों को हम आपको आगे करके भी दिखाएंगे, लेकिन उसके पहले हम आपको कुछ और चीज़ों के बारे में भी हम दिखा दें कि जिस तरीके से मैंने आपको मीन, मिनिमम, मैक्सिमम इस तरह के ऑपरेशन दिखाए हैं, उसी तरीके से हमारे पास कुछ और भी ऑपरेशंस होते हैं। जैसे अगर हमको संख्याओं का अगर एब्सोल्यूट वैल्यू निकालना है तो उसके लिए हमारा फंक्शन है ए बी एस। सब कुछ स्मॉल अल्फ़ाबेट्स में लिखा गया है, लोअर केस अल्फ़ाबेट्स में लिखा गया है। और उसके बाद नियम यही है कि उसके बाद पैरेंथेसिस है, पैरेंथेसिस के अंदर आपको डेटा इनपुट करना है।
यहाँ पे। अब उसी तरीके से अगर आपको स्क्वायर रूट निकालना है किसी संख्या का तो हमारा कमांड है एस क्यू आर टी। अब जैसे आपको याद होगा कि हम लोगों ने पहले दो का स्क्वायर रूट निकाला था, तो इसको कैसे लिखा था, दो हैट ज़ीरो पॉइंट पाँच। ओके, अब हम इसकी जगह यहाँ पर direct S Q R T और ब्रैकेट में दो भी लिख सकते हैं, दोनों मेरे को एक ही उत्तर देंगे। उसी तरह से संख्याओं को राउंड ऑफ करने के लिए हमारा फंक्शन होता है राउंड, फ्लोर होता है, सीलिंग होता है। अब जब हम राउंड की बात करते हैं तो उसमें से क्या होता है कि कोई भी संख्या, जैसे कि अगर हम कहें कि 1.3 है, तो अगर ये 0.3 हमारा अगर पॉइंट फाइव से कम होता है तो हम इसको राउंड ऑफ कर देंगे तो वैल्यू हो जाएगी 1, और अगर यही वैल्यू अगर आपकी 1 पॉइंट से सिक्स है, जो वन, इसका जो पॉइंट सिक्स पॉइंट फाइव से ज़्यादा है तो ये वैल्यू हो जाएगी 2। उसी तरह से हमारे पास फ्लोर और सीलिंग के फंक्शंस होते हैं। अब कुछ संख्याओं का सम और प्रोडक्ट निकालने के लिए भी हमारे पास डायरेक्ट फंक्शंस होते हैं, वो है एस यू एम सम और पी आर ओ डी प्रोडक्ट। तो इसमें से क्या है कि जो भी आपको संख्या देनी है उनका इनपुट आप इस पैरेंथेसिस के अंदर दे दीजिए तो आपको उन संख्याओं का सम या प्रोडक्ट मिल जाएगा। उसी प्रकार से लॉग वैल्यूज़ को निकालने के लिए हमारे पास लॉग फंक्शन भी होता है। अब लॉग में आपको मालूम है कि हमारे पास भिन्न-भिन्न तरह के लॉग फंक्शंस होते हैं। एक लॉग फंक्शन होता है जिसको हम कहते हैं नेचुरल लॉग और इसको हम एल एन से डिनोट करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, लॉग फंक्शन में जो उसका बेस होता है वो एक ई होता है एक्सपोनेंशियल, और ऐसे ही हमारा होता है लॉग फंक्शन जहाँ पे उसका हमारा बेस होता है 10। आप लोग को याद होगा, आप लोग ऐसे लिखते थे उसको log of this log of base e, ऐसे फॉर्मेट में। तो लॉग बेस 10 को निकालना है तो हमारा कमांड है लॉग 10। उसी तरह से हमारा लॉग 2 भी है अगर आप उसका बेस चेंज करना चाहते हो तो। उसी प्रकार से एक्सपोनेंशियल फंक्शन को निकालने के लिए हमारे पास कमांड है ई एक्स पी, और जो हमारे ट्रिग्नोमेट्री के फंक्शंस होते हैं sine cos tan cosec sec cot, उसके लिए भी हमारे पास यहाँ पे आर में फंक्शन है। साइन फंक्शन का है S I N, cos function का है C O S, tan function का है टी ए एन, कॉसेक का हमारा होता है ए साइन, सेक का हमारा होता है ए कॉस, यहाँ पे लिख देते हैं कॉसेक, यहाँ पे करते हैं सेक, और कॉट के लिए हमारा होता है ए टेन।
उसी तरीके से हमारे जो हाइपरबोलिक फंक्शंस होते हैं sine h, cos h, tan h, a sine h, a cos h, a tan h, ये भी होते हैं। यहाँ पर मैंने आपको कुछ उदाहरण देने की कोशिश करी है, आ, लेकिन हमारे पास इनकी एक बहुत लंबी लिस्ट है जो हमारे यहाँ पर फंक्शंस होते हैं। तो चलिए आगे बढ़ने के पहले ज़रा हम इनको आर कंसोल में करके देख लें और मैं आपको दिखा दूँ सबसे पहले कि सी कमांड को इस्तेमाल करते हुए और सी कमांड को इस्तेमाल करे बिना जब हम डेटा का इनपुट करेंगे तो उसमें से क्या उत्तर आएगा। तो जैसे हमने आपको दिखाया, जैसे कि हम कहें मैक्सिमम अगर हमको मान लीजिए 23, 78 और से माइनस फोर्टी फाइव के बीच में अगर निकालना है तो इसमें से मैक्सिमम क्या होगा, 78, ये देखिए आ गया। लेकिन मैंने यहाँ पे जो अपना डेटा इनपुट है सी कमांड को इस्तेमाल करे बिना दिया है। अब हम यहाँ पे सी कमांड का इस्तेमाल करते हैं और हम इसका डेटा इनपुट करते हैं, तो देखिए इसमें से क्या आ जाएगा, उत्तर आपका सेम आ गया। अब हम इसी में ज़रा सा मिनिमम कमांड का इस्तेमाल करते हैं। तो इसका हमारा कमांड क्या था, एम आई एन, तो हम लिखेंगे मिनिमम और ब्रैकेट में जो हमारी डेटा वैल्यूज़ है 23, 78, माइनस फोर्टी फाइव इनको दे देते हैं। और आप देखिए मैंने यहाँ पे सी कमांड का यूज़ नहीं किया है, तो, तो तीनों के बीच की मिनिमम वैल्यू क्या है हमारी, माइनस फोर्टी फाइव। अब इसी चीज़ को अगर हम यहाँ पे सी कमांड का इस्तेमाल करते हुए करते हैं तो देखिए क्या होगा, फिर से हमारी वैल्यू वही आ गई। लेकिन अब ज़रा हम मीन का यूज़ करते हैं तो आपने देखा कि मीन दो कॉमा तीन कॉमा चार, ये क्या आ गया, दो। लेकिन इसी फंक्शन को अगर हम यहाँ पर सी कमांड के साथ में यूज़ करेंगे तो इसका आंसर हमारा आ जाएगा थ्री, जो हमारा सही है। एक्चुअली इस मीन फंक्शन में क्या हो रहा है कि यह मीन फंक्शन जब इस पैरेंथेसिस के अंदर आता है तो यह पहली वैल्यू ही पकड़ करके यहाँ पे रुक जाता है। तो ये हमको बेसिकली जो दो का मीन दे देता है। तो दो का मीन हमारा क्या होगा, दो डिवाइडेड बाई वन, क्योंकि यहाँ पर हमारी एक ही संख्या है, इसीलिए इसकी वैल्यू यहाँ पे दो आ जाती है। तो अब हम चलिए आगे बढ़ते हैं और हम आपको ये जो हमने कुछ अलग-अलग फंक्शंस लिए हुए हैं, इन फंक्शन को पहले हम आपको इस्तेमाल करके दिखाते हैं और हम आपको यहाँ पर ये दिखाना चाहेंगे कि ये फंक्शंस हमारे स्केलर फॉर्मेट में या जब हमारा डेटा स्केलर है या जब हमारा डेटा डेटा वेक्टर के फॉर्मेट में है तो ये किस प्रकार से कार्य करता है। तो सबसे पहले चलिए हम आपको जो हमारा एब्सोल्यूट फंक्शन है हम उसके बारे में दिखाते हैं। तो इसका हमारा कमांड है ए बी एस। और ये मैं आपको बता दूं, मेरा यहाँ पे ऑब्जेक्टिव बिल्कुल भी नहीं है कि मैं आपको सारे सारे फंक्शन के बारे में बताऊं, बल्कि मेरा ऑब्जेक्टिव ये है कि ये फंक्शन कैसे काम करते हैं और इनमें कहाँ कहाँ पे आपको सावधानियाँ नहीं है उसके बारे में बताना। तो अब देखिए एब्सोल्यूट फंक्शन हमारा किसी भी नेगेटिव वैल्यू को पॉजिटिव वैल्यू में बदल देता है। जैसे हम कहते हैं ना कि absolute value of minus four equal to four, उसी तरीके से हम यहाँ पे लिखेंगे A B S lower case alphabets में और पैरेंथेसिस में लिख देंगे हम माइनस फोर। तो इसकी देखिए वैल्यू क्या आ जाएगी, फोर। अब ऐसे ही अगर हमारे पास यह डेटा डेटा वेक्टर के फॉर्मेट में है तो क्या होगा, ये जो एब्सोल्यूट फंक्शन है ये इस ब्रैकेट के अंदर आकर के पैरेंथेसिस के अंदर आकर हर एक डेटा वैल्यू पर ऑपरेट हो जाएगा। जैसे कि हम कहें कि ये हमारा हो जाएगा absolute value of minus one, फिर absolute value of minus two, फिर absolute value of minus three, उसके बाद एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ फोर और एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ फाइव। तो अब आपको पता है कि absolute value of minus one कितनी होती है, वन, माइनस दो की एब्सोल्यूट वैल्यू कितनी होती है, दो, माइनस तीन की एब्सोल्यूट वैल्यू कितनी होती है, तीन, और चार और पाँच की एब्सोल्यूट वैल्यू हमारी चार और पाँच होती है। देखिए यही उत्तर आपको यहाँ पर मिल गया। ओके, तो देखिए इसी तरह से आपके जो बाकी फंक्शन भी हैं ऑपरेट करेंगे। अब हमको जैसे स्क्वायर रूट निकालना है, अगर हम मान लीजिए एक संख्या हमारी है चार, उसका हम स्क्वायर रूट निकालना चाहते हैं, सभी को पता है कि इसका स्क्वायर रूट दो होता है। हम यहाँ पे लिखेंगे S Q R T lower alphabets में और यहाँ पे पेरेंथेसिस में लिख देंगे फोर। तो आप जैसे ही एंटर करोगे आपको यहाँ पे उत्तर आ जाएगा दो। अब यही कार्य हम स्केलर की जगह अगर डेटा वेक्टर पर करने की कोशिश करें तो मैंने यहाँ पे देखिए चार वैल्यूज़ ले ली, चार, नौ, सोलह और पच्चीस। तो जैसे ही हमारा स्क्वायर रूट फंक्शन इसके अंदर आएगा तो ये इसका ऑपरेशन हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ चार, स्क्वायर रूट ऑफ नौ, स्क्वायर रूट ऑफ सोलह, स्क्वायर रूट ऑफ पच्चीस। और ये देखिए यहाँ पे आपको वैल्यूज दे देगा टू थ्री फोर फाइव। और यही कार्य आप जब आर कंसोल पे करने की कोशिश करेंगे तो आपको देखिए यहाँ पर ऐसे वैल्यूज़ आ जाएंगी। ओके, अब हम आपको एक और फंक्शन के बारे में बताते हैं, वह है हमारा सम। ये जो फंक्शन है एस यू एम सम, ये हमारा इस पैरेंथेसिस के अंदर हम जो भी संख्याएं देंगे ये उसका योग कर देगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे चार संख्या ली हैं टू थ्री फाइव सेवन, और जब तो जब हमारा सम फंक्शन इसके ऊपर ऑपरेट कर देगा तो ये हमको दो प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात इसकी जो वैल्यू है सेवनटीन ये आपको दिखा देगा। और उसी तरीके से हमारे पास एक और फंक्शन होता है पी आर ओ डी, ये हमको डिफरेंट नंबर्स का प्रोडक्ट है उसको दिखा देता है। तो जैसे कि अगर हम कहें C two three five seven का हमको प्रोडक्ट निकालना है, इसका मतलब कि हमको दो इंटू तीन इंटू पाँच इंटू सात ये वाली वैल्यू निकालनी है और ये वैल्यू हमारी क्या आएगी दो सौ दस। तो आपने देखा कि ये जो हमारे छोटे छोटे फंक्शंस हैं, हम जब भी अपने बड़े बड़े कैलकुलेशंस करेंगे उसमें ये मुझको बहुत सहायता करेंगे।
उसी तरीके से अगर हम अपने राउंड फंक्शन को इस्तेमाल करते हैं तो इसका हमारा सिंटैक्स है R O U N D और इसका कार्य क्या होता है कि अगर मैंने यहाँ पे लिखा है मान लीजिए 1.23 तो ये वाला जो पार्ट है डेसिमल में, ये हमारा हम चेक करते हैं कि ये 0.5 से छोटा है या 0.5 से ज़्यादा है। और अगर ये 0.5 से ज़्यादा होगा तो इसमें से हमारा एक ऐड हो जाता है और अगर 0.5 से कम होगा तो हमारा वही जो हमारा नंबर है आ जाएगा। जैसे कि अगर हम कहें कि 1.23 अगर है, इसको अगर हम राउंड ऑफ करेंगे तो ये जो 0.23 हमारा 0.5 से कम है तो इसका उत्तर आ जाएगा एक। और अगर हम मान लीजिए 1.83 को अगर हम राउंड ऑफ करेंगे तो ये जो हमारा 0.83 है ये हमारा 0.5 से ज़्यादा है तो इसकी वैल्यू आ जाएगी 2। तो इसी फंक्शन को जब हम यहाँ पे करते हैं तो देखिए मैंने लिखा राउंड और पेरेंथेसिस में लिखा 1.23 तो मुझको ये उत्तर दे देगा 1। और जब हमने लिखा राउंड और पेरेंथेसिस में लिखा 1.83 तो ये उत्तर आ जाएगा 2। और इसी कार का देखिए ये स्क्रीनशॉट भी है, राइट। ओके, अब मैं आपको जरा सा लॉग फंक्शन के बारे में बता दूं। अब लॉग में आपने देखा है कि हमारे पास जो कॉन्सेप्ट होता है वो कई तरीके का होता है। एक होता है लॉग और इसमें एक दिया जाता है बेस। तो अगर ये बेस हमारा एक्सपोनेंशियल होता है तो इसको हम कहते हैं नेचुरल लॉग और इसको हम एल से ऐसे करके डिनोट करते हैं। तो ये बेस के लिए क्या है, लॉग बेस ई। और जब हमारा अगर हम इसका बेस को, को हम कर देते हैं 10 तो ये क्या होता है, लॉग बेस 10। तो इसको हम सिंपली लॉग भी लिखते हैं कभी-कभी। तो इसी तरीके से हमारे आर सॉफ्टवेयर के अंदर भी इन लॉग फंक्शंस को इस्तेमाल किया गया है। अब अगर हम यहाँ पे देखते हैं कि लॉग ऑफ 10, तो ये जो एल ओ जी है ये कमांड मेरा हमको संख्याओं का नेचुरल लॉग बताता है। तो हमने 10 का नेचुरल लॉग निकाला तो ये आ जाएगा 2.30। और अगर ये बात आपको वेरीफाई करनी है कि ये नेचुरल लॉग दे रहा है कि नहीं दे रहा है, तो आप एक काम करिए, हम ये जो एक काम गणित में करते हैं लॉग ऑफ ई और विद बेस ई, आप कर दीजिए log of exponential of 1, तो देखिए आपको उत्तर मिल जाएगा 1। अब अगर आपके पास स्केलर की जगह अगर डेटा वेक्टर है, जैसे मैंने यहाँ पे तीन वैल्यू ली हैं 10, 100, 1000, तो ये जो लॉग फंक्शन है ये इसके अंदर आ जाएगा और ये log of 10, log of 100 और लॉग ऑफ 1000 निकाल करके आपको ये तीन वैल्यूज़ दे देगा। और इसमें ही आप अगर मान लीजिए कि आपको लॉग जिसका हमारा बेस 10 होता है इसको निकालना है, तो इसका कमांड हमारा है log 10, L O G one zero.
अब आपको पता है कि लॉग अगर हम, अगर इसका बेस हमारा 10 होता है तो लॉग ऑफ 10 कितना होता है 1, लॉग ऑफ 100 कितना होता है 2 इत्यादि। अब आप देखिए तो लॉग ऑफ 10 जब आप करेंगे 10 तो ये आपको वैल्यू दे देगा 1, और लॉग ऑफ 10 आप करेंगे 100 के लिए तो यह वैल्यू दे देगा आपको 2। और अगर आपके पास एक से ज़्यादा वैल्यूज़ है, आपके पास स्केलर की जगह डेटा वेक्टर है, तो आप इन वैल्यूज़ को अगर आप अगर यहाँ पे लेंगे तो कि 10, 100, 1000, तो ये लॉग ऑपरेटर इसके अंदर आ जाएगा और ये लॉग ऑफ दे देगा 10, 1, फिर फिर दे देगा लॉग ऑफ 100 दे देगा 2, फिर दे देगा लॉग ऑफ 1000 जो है 3, राइट। तो इसी तरीके से ये देखिए आगे बढ़ता जाएगा, लेकिन हम आपको आगे बढ़ने के पहले ज़रा सा इन कमांड्स को आर सॉफ्टवेयर में कैसे इस्तेमाल किया जाता है इसके बारे में भी हम बता देते हैं। तो जैसे अगर हम बात करें एब्सोल्यूट फंक्शन की, अब अगर हमको एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ माइनस नाइन निकालनी है तो क्या होगी 9, और एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ अगर मेरे को अगर सिंपली अगर 7 निकालनी है पॉजिटिव नंबर की तो ये क्या होगी 7। अब अगर हम यहाँ पर एब्सोल्यूट वैल्यू अगर हम किसी डेटा वेक्टर की निकालना चाहते हैं तो हम कह दें माइनस दो, माइनस तीन, चार और पाँच। तो देखिए क्या हो जाएगा, ये एब्सोल्यूट फंक्शन हमारा इस पैरेंथेसिस के अंदर आ जाएगा और ये एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ माइनस टू दे देगा two, absolute value of minus three दे देगा थ्री, एब्सोल्यूट वैल्यू ऑफ दे देगा फोर और फाइव एस फोर फाइव, राइट। उसके बाद में अगर हमको मान लीजिए इनका सम या प्रोडक्ट निकालना अगर है, तो अगर हम कहते हैं मान लीजिए कि सम ऑफ 2 3 4 5, तो क्या हो जाएगा दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच, तो देखिए इसने आपको दे दिया 14। और उसी को आप अगर यहाँ पे अगर प्रोडक्ट के फॉर्म में निकालना चाहें तो क्या हो जाएगा two into three into four into five, two into three is six, six four ज़ा ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर फाइव ज़ा हंड्रेड ट्वेंटी, राइट। तो देखिए आप इस तरीके से इसमें से इनका सम प्रोडक्ट भी निकाल सकते हैं। उसी तरीके से अगर आपको स्क्वायर रूट अगर निकालना है तो स्क्वायर रूट, तो 9 का एन का स्क्वायर रूट क्या होता है 3। और अगर आप अगर यहाँ पे किसी डेटा वेक्टर का भी स्क्वायर रूट निकालना चाहते हैं तो क्या हो जाएगा, square root of suppose C में मैंने कर दिया 9 10 12 से 17, देखेंगे तो ये स्क्वायर रूट फंक्शन आपका इसके अंदर आ गया। 9 का स्क्वायर रूट हो गया 3, 10 का square root three point one six two two seven eight और उसी तरह से 12 और 17 का स्क्वायर रूट ये आ गया।
और अगर आपको याद हो, हम लोगों ने स्क्वायर रूट ऑफ दो भी निकाला था, इसको हमने कैसे निकाला था, 1.414। और इसी चीज़ को आप अगर यहाँ से भी करना चाहें कि टू हैट ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो आप देखेंगे कि ये भी वैल्यू वही आ जाएगी 1.414214। तो ये आपको एक कॉन्फिडेंस देता है कि आप जो कर रहे हो ठीक ही कर रहे हो। अब अगर मान लीजिए हम यहाँ पे माइनस टू का स्क्वायर रूट निकालते हैं तो क्या आएगा, यह आ जाएगा एन ए एन, और साथ में आपको वार्निंग मैसेज दे रहा है। आपको पता है कि निगेटिव वैल्यूज़ का स्क्वायर रूट नहीं निकाला जा सकता है, तो उसकी जगह आपको ये एन ए एन दे रहा है। हमारे पास कुछ रिजर्व वैल्यूज़ होती हैं N A, N A N और नल, इसके बारे में हम विस्तार से आगे आने वाले समय में बात करेंगे। और इसी ऑपरेशन को अगर हम मान लीजिए अपने अगर इस डेटा वेक्टर में फॉर्मेट में करते हैं और उदाहरण के लिए अगर हम मान लीजिए पहली वैल्यू को निगेटिव ले लेते हैं, को देखिए क्या आता है, जो भी आपकी निगेटिव वैल्यू का जो स्क्वायर रूट था उसने कर दिया एन ए एन और बाकी का आपने स्क्वायर रूट यहाँ पर निकाल लिया। तो देखिए इस तरीके से आपका ये जो आर सॉफ्टवेयर है इन फंक्शंस को हैंडल करने की कोशिश करता है। अब हम आपको ज़रा सा यहाँ पे एक ऑपरेशन और करके दिखाना चाहते हैं कि जैसा आपने देखा था कि जब भी हम किसी वैल्यू को कंसीडर करते हैं तो उस वैल्यू को हम किसी वेरिएबल के अंदर असाइन करते हैं। तो हम यहाँ पर जब वैल्यू की स्केलर वैल्यू की जगह डेटा वेक्टर को लेते हैं तो डेटा वेक्टर की वैल्यू को भी हम किसी वेरिएबल में असाइन कर सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए मैंने यहाँ पे लिया एक data vector C one two three four और उसको मैंने एक्स वन के अंदर स्टोर कर दिया। फिर हमने इसी एक्स वन का स्क्वायर कर दिया और इसकी जो भी वैल्यू आई उसको मैंने एक नए वेरिएबल एक्स टू के अंदर स्टोर कर दिया। तो देखिए यहाँ पर यह भी हमारे पास सुविधा है कि हम डेटा वेक्टर की वैल्यूज़ को भी हम वेरिएबल के अंदर स्टोर कर सकते हैं। जैसे मैं आपको देखिए आर सॉफ्टवेयर में करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने कहा कि एक्स वन मान लीजिए C one two three four, right, तो एक्स वन आपका क्या आ गया, देखिए ये आ गया। अब आपने एक्स टू डिफाइन किया से एक्स वन से स्क्वायर, कितना आ गया देखिए x two one four nine sixteen. कैसे, one square, two square, three square और फोर स्क्वायर। और अगर मान लीजिए कि आप एक यहाँ पर एक्स थ्री एक और वैल्यू दिखाते हैं, सपोज लॉग ऑफ से एक्स टू, तो देखिए क्या हो जाएगा, एक्स थ्री की वैल्यू हर एक जो वैल्यूज़ आपने ली इस, इसके ऊपर नेचुरल लॉग आपको निकाल करके जो इसकी वैल्यूज़ है ये यहाँ पर स्टोर कर देगा। तो देखिए इस तरीके से हमारा आर सॉफ्टवेयर के अंदर आप स्केलर और डेटा वेक्टर दोनों को आप वेरिएबल के अंदर असाइन कर सकते हैं और इसको आप अपनी प्रोग्रामिंग के अंदर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं आपको एक उदाहरण और देना चाहता हूँ। अब तक आपने आर सॉफ्टवेयर के अंदर जो हमारे भिन्न भिन्न ऑपरेशन होते हैं, स्केलर को लेकर के, डेटा वेक्टर को लेकर के, बिल्ट इन फंक्शन को लेकर के, उनको समझ लिया। अब हम आपको यहाँ पर ये दिखाना चाहते हैं कि आप इनका कोई भी कॉम्बिनेशन इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा पहले हमने किया था कि स्केलर और डेटा वेक्टर को एक साथ इस्तेमाल किया था, अब हम आपको दिखाएंगे कि आप स्केलर और ये जो बिल्ट इन फंक्शन है, डेटा वेक्टर है, बिल्ट इन फंक्शन है, और या scalar, data vector, built in function, आप सभी को एक साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऐसे उदाहरण के लिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आपने ये देखिए एक वैल्यू ली C one two three four, ये आपका क्या है, डेटा वेक्टर। और उसके बाद में आपने एक और वैल्यू ली C one two three four और उसको आपने एक और डेटा वेक्टर था सी वन टू, उसका जो प्रोडक्ट है उसके साथ में मल्टीप्लाई कर दिया और उसके बाद में आपने इसका उत्तर निकालना है और उसके पहले आपको इन सारी सारी वैल्यूज़ को आपस में जोड़ना भी है। तो इसका भी जो ऑपरेशन बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे हमारे गणित के जो बाकी नियम होते हैं उन्हीं का पालन करते हुए। तो देखिए सबसे पहले हम अगर कहें product of C one two अर्थात वन इंटू टू कितना हो गया, टू। अब ये जो वैल्यू आई है टू, ये आपके यहाँ पर हर एक वैल्यू में मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो कितना हो गया, सी टू फोर सिक्स और एट। अब इसके बाद में ये कह रहा है कि ये सम, तो क्या हो जाएगा, two plus four plus six plus eight, तो कितना हो जाएगा, बीस। तो अब ये जो पूरी वैल्यू थी, पूरा फंक्शन था, ये आपका हो गया ट्वेंटी। अब ट्वेंटी स्केलर है लेकिन और ये वाला आपका जो डेटा वेक्टर है, तो यहाँ पे हर एक में one plus twenty, two plus twenty, three plus twenty और फोर प्लस ट्वेंटी ये हो जाएगा और आपको वैल्यू मिल जाएगी twenty one, twenty two, twenty three, twenty four. अब उसी तरीके से आप इस ऑपरेशन में आप अगर एब्सोल्यूट वैल्यू को, को आप इस्तेमाल करना चाहते हैं तो देखिए मैंने एक डेटा वेक्टर ले लिया C one two three four, उसके बाद में minus C one two three four, इसके बाद में प्रोडक्ट सी वन टू। तो देखिए इसका जो पेरेंथेसिस ये है पहला और अंतिम, इसका मतलब कि इसके अंदर की सारी वैल्यूज़ को आपको पहले सॉल्व करना है। तो आपको देखिए यहाँ पे सम काहे का निकालना है, इस इस वैल्यूज़ का। तो अब आप जब यहाँ पे प्रोडक्ट सी वन टू करेंगे क्या उतर जाएगा, वन इंटू टू टू, और जब इस टू वैल्यू को आप जब यहाँ पर एंटर करेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगी, टू फोर सिक्स और एट।
और फिर उसके बाद आप इसका जब सम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, two plus four plus six plus eight और ये आ जाएगा आपका बीस। अब आपने ये स्केलर को आपने इस C one two three four से आपने सब्ट्रैक्ट कर दिया तो क्या जाएगा, one minus twenty, two minus twenty, three minus twenty और फोर माइनस ट्वेंटी। उत्तर उतरेगा माइनस उन्नीस, माइनस अट्ठारह, माइनस सत्रह और माइनस सोलह। अब इसके ऊपर आपने लगा दिया एब्सोल्यूट फंक्शन, तो उत्तर क्या आ जाएगा, उन्नीस अट्ठारह सत्रह सोलह। तो देखिए इसने जो गणित के नियम होते हैं उनका ही पालन करते हुए उसने आपको इन जो एक्सप्रेशंस में जहाँ पर आपके पास डिफरेंट तरह के फंक्शंस और डेटा वेक्टर थे उसको भी उसने बहुत आसानी से सिंप्लीफाई कर दिया, राइट। तो अब हम देखिए ज़रा सा इन फंक्शंस को आपको हम लेकर के आर कंसोल में करके दिखाते हैं कि ये काम करते में है कि नहीं करते हैं। तो देखिए इस फंक्शन को मैंने यहाँ पे लिखा, देखिए ऐसे हो गया। और यहीं पर आप अगर इसके साथ में आप अगर अपने इस एब्सोल्यूट फंक्शन को भी आप अगर एग्जीक्यूट करके देखना चाहते हैं, मैंने इस कमांड को कॉपी पेस्ट कर लिया सो that कि हमारा टाइम बच जाएगा। देखिए यही उत्तर आ रहा है। और मैंने आपको ये बीच में क्या ऑपरेशंस हो रहे हैं ये भी मैंने आपको करके दिखा दिए हैं। ओके, तो अब हम इस लेक्चर में यहाँ पर रुकते हैं। और आपने देखा कि इस लेक्चर में हमने बिल्ट इन फंक्शन के बारे में बात करी और आपने देखा कि इनको समझना बहुत ही आसान काम था। लेकिन ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है कि यह बिल्ट इन फंक्शन किस प्रकार से कार्य कर रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको एक उदाहरण दिया कि आप अपने डेटा इनपुट को आप डेटा वेक्टर के फॉर्म में देते हैं या आप नहीं देते हैं तो उसमें से क्या अंतर आ रहा है। इस तरह के जो भी हमारी फंक्शनैलिटीज़ हैं ये आपको फंडामेंटल रूप से समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, जिससे कि आप आर जो कार्य कर रहा है आप उसको समझ सकें और उसके अनुसार आप अपने आर को इंस्ट्रक्शन दे सकें उस कार्य को करने के लिए। तो इसी तरह के हमारे पास बिल्ट इन फंक्शन हमने यहाँ पे बहुत थोड़े से लिए हैं और बाकी बहुत सारे हैं। और जो आप अगर हेल्प मेन्यू के द्वारा या आप जो हमारे पास डिफरेंट रिसोर्सेज हैं वहाँ से भी आप अगर ढूंढने की कोशिश करेंगे तो आपको मिल जाएंगे। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि उन बिल्ट इन फंक्शन को किस प्रकार से इस्तेमाल किया जाए, किस प्रकार से उपयोग किया जाए, तो यह तो आपको समझ में आ गया होगा। क्यों? हमारा नियम क्या है, जो भी हम इनपुट देंगे उसको हम हरदम डेटा वेक्टर के फॉर्म में देंगे।
अब आज इस लेक्चर के बाद में आपके पास फिर से काफ़ी कुछ करने को है। मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आपने अब तक स्केलर्स, डेटा वेक्टर और बिल्ट इन फंक्शन तीनों के ऑपरेशंस पढ़ लिए हैं, आप उनको कंबाइन करने की कोशिश करिए और देखिए कि जो आप मैनुअली उसका उत्तर निकाल लो क्या वो आर के द्वारा भी आ रहा है, और अगर नहीं आ रहा है तो गलती कहाँ पर हो रही है, आर के अंदर या आपने जिस तरह से कैलकुलेशन किया है वहाँ पे गलती हो रही है। तो आप इस तरह के बहुत सारे उदाहरण लीजिए, आप उनकी प्रैक्टिस करिए और हम आपको अगले लेक्चर में कुछ और टॉपिक के साथ में मिलने आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय।